वालमे की टैगर रजर में मुख्य सडक के लक्षमी पूर रमपुर्वा के पास एक तेंदुआ सडक पर घूमते हुए नजर आया इसका वीडियो परियाटकों ने बनाया और विभिन ने सोशल साइट्स पर इसे वाइरल कर दिया परियाटकों के लिए जानवर देखना पहली प्रात्मिकता होती है ऐसे में दोडलब जानवर दिख जाए तो वालमिकी टाइगर रेजर्ब का सफर पूरा माना जाता है परियाटकों दोरा वाइरल वीडियो रात के समय का बताया जा रहा है कुछ परियाटक बगहा से वालमिकी नगर की तरफ जा रहे थे इस दोरान बीच तरडक पर एक तेंदुआ घुमते हुए दिखाई दिया हाला कि तेंदुआ को देखकर कुछ लोग सहम गये जबकि कुछ लोगों ने उसका वीडियो बना लिया आपको बता दें कि वर्तमान में तेंदुआ की संख्या 125 के पार हो गई है इससे पहले 75 थी आम तोर पर तेंदुआ इंसानों से दूरी बनाये रखता है लेकिन भोजन की तलाश में वो रियाईशे इलाके में घुस रहा है कुछ सालों से इस शिकार पर सक्ती हुई तो इसकी संख्या में जाफा होने लगा है एवं चित्मन नेशिनल पार्क आपस में जुड़ा हुआ है दोनों जगह से जंगली जानवरों का आना जाना लगा रहता है वीटियार में विन्न प्रजातियों के वन्य प्राणी निवास करते हैं VTR में रहने वाले वन्य प्राणियों का सड़क पर आना आम बात है, बाग भी जंगल से निकल कर कई बार सड़क पर देखे गए हैं, इसके चलते लोगों को सचेत रहने की जुरत है, लगबग 900 वर्ग किलोमीटर में फैला VTR वन्य प्राणियों का घर है, इसलिए वन्य प्र से अविशिक पंडे की रिपोर्ट बिहार तक